तो दोस्तों मुहम्मद इक्बाल जो है यह 1877 में पैदा हुए यह रेनाउंड पॉलिटर फिलोसफर थे जैसे कि हम जानते हैं कि इनका जो इंपक्ट है वो सब कॉंटिनेंट पे बहुत ही योज है इनकी जो सबसे पहली वुक थी उसका नाम था असरारे खुदी इस बुक में इननोंने सीक्रेट्स ऑफ सेल्फ इसको उर्दू में इसका जो ट्रैसलेशन होगी इंग्लिश में वो यह होगी और इस बुक में इननोंने जो इनसान क जो नेचर है जो सेल्फ है उसको एक्स्प्लॉर किया है फिर इनकी दूसरी बुक है जर्बे कलीम इस बुक के अंदर जो सोशल और पॉलिटिकल इशूज है जो उस टाइम पे मुसल्मानों को जित चैलेंजिस का सामना था उनको जो है वो डिसकस किया है और इसलामिक किनका है सारे जहां से अच्छा वो इसी बुक का पार्ट है और इस बुक के अंदर भी इनोंने जो है वो अवास दी है मुसल्मानों को उनका जो एक्ट्वल गोल है उसकी तरफ लाने की कोशिश की है फिर इनकी जो बुक रिकंस्ट्रॉक्शन और रेलिजिस थौट इन इस इसलाम है ये मुझे बहुत पर्सनली पसंद है इस बुक के अंदर इनोंने जो इसलाम के प्रिंसिपल्स हैं जो के हजूर सलसलम के टाइम पे चल रहे थे उनको सामने रखा है और इन दोनों की बेस पे इनोंने रीकंस्ट्रॉक्ट की है इसलामिक फिलोसफी अगर आपने ये बुक अभी तक नहीं पड़ी तो ये must read है I recommend you strongly that please do a read फिर अगली इनकी जो बुक है उसका नाम है जवेद नामा ये बुक इनका जो है वो डायलोग है इनके अपने दर्म्यान और रोमी के दर्म्यान और ये बुक भी जो है वो overall importance रखती है और political thought के हिसाब से हमें ये ब अर्मोज बे खुदी की बात करें तो इसमें जो एकपाल है उनोंने selflessness का जो है वो concept ले के आई है जब आप community को सामने रखते हैं तो आपकी अपनी कोई हैसियत नहीं तो इस बुक में हमें ये देखने को मिलता है जैसे वो शेर है कि मौज दर्या में है बैरोने दर्या तो ये जो इनकी philosophy है हमें वो इस बुक में देखने को मिलती है फिर इनके जो अगली बुक है जिसके बारे हुँ डिसकुस करते हैं वो है अर्मगान हिजाज यानि कि The Gift of Hijaz हिजाज मक्का का पुराना नाम था इसमें इनोंने जो हज किया है मक्का और मदीना का उसमें इनो अने जो गेन किया है spiritually उसके बारे में लिखा है अलामा इकबाल जो है ये 20th century के philosopher है और इनकी philosophy अब हम डिसकुस करते हैं इनके जो Islamic philosophy है उसके अंदर जो most important और cornerstone है वो self-realization है और individual freedom है इनकी philosophy इसी पे base करेगी इलामा इकबाल की जो philosophy है वो dynamic in nature है progressive religion की बात करते हैं इनकी को rigid और orthodox approach नहीं थी Muslim word ये कहते थे कि वो जो है वो गिर चुकी है और उसको उठाने के लिए हमें self-realization का जो है परचार करना चाहिए और करना पड़ेगा और ये कहते थे जो Islamic spirit है उसको जगाना पड़ेगा और individual freedom और realization और इंसान का खुदा के साथ तालुक ये वो चीज़े हैं जो कि इनकी philosophy में हमें देखने को मिलती हैं और ये कहते थे कि जो state है उसका basic function है कि वो social welfare को promote करती है इकबाल की जो अपनी Muslim world को ले के approach थी वो बहुत ही ज़्यादा progressive है और इतनी ज़्यादा progressive है कि उस time में बहुत से लोग भी इनके खिलाफ हो गएते और इन्होंने Muslim state के बारे में ये कहा था कि Muslim state independent होनी चाहिए है self sufficient होनी चाहिए और इस कामिल होनी चाहिए कि वो जो बैरूनी खत्रे हैं उनका सामना कर सके इकबाल ने education के importance पर भी जोर दिया और कहा कि Muslimनों को unite होना चाहिए ताकि अपने goals और interests जो है उनको अजीव कर सके international relations की भी इन्होंने बात की और कहा कि जो diplomacy है that is the best way और Muslimनों को अपनी mutual respect जो है उसका भी जो है अधराख होना चाहिए फिर यह कहते थे कि जो knowledge है उसको आप empirical evidence और scientific inquiry के base पे हासिल करें एक किताबी इलम होता है और एक practical और pragmatic approach के साथ गेन किया हुआ इलम होता है तो यह जो दूसरी kind है उसके हामित है फिर जो इकबाल है उनकी individual responsibility कहती है कि इनसान की यह बहुत से responsibilities हैं जो कि towards state, towards community और towards your nation होती है तो इनसान को उनको uplift करना चाहिए फिर इकबाल जो है क्लूनिलिजम और imperialism के जो है वो सक्त खिलाफ थे और कहते थे कि मुसल्मानों को जो western imperialism है उसको reject कर देना चाहिए और जाएज़े कि हम पहले बात कर चोके हैं कि self-realization इनकी philosophy का, इनके political thought का, इनके overall work का corner stone है और Muslim world के अंदर इन्हों ने ये जो approach दी, उसकी वज़ा से इनको बहुत ज़्यादा जो है popularity, ability और Muslim world में इनको खास respect और prestige की नजर से देखा जाता है इकबाल के जो political thoughts हैं, वो Islamic political theory की development के लिए और उसको re-correct करने के लिए बहुत जरूरी है अगर आप अलामा एकबाल के बारे में मजीद पढ़ना चाहते हैं, तो आप launcher academy के ब्लॉग पे जाके इसको मजीद detail के साथ पढ़ सकते हैं ब्लॉग का जो link है, वो आपको description में मिल जाएगा शुक्रिया